Hello friends, welcome back our YouTube channel way on science. Friends, हम लोग डिस्कशन करेंगे आज चैप्टर है ग खनिज संसाधन। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अपना डिस्कशन शुरू करते हैं। इस चैप्टर में हम लोग डिस्कशन करेंगे चैप्टर में जितने दिए हुए हैं प्रश्न उत्तर और इसके वी वी आई पॉइंट्स। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहले दिया हुआ है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसमें दिया हुआ है पहला है भारत में लगभग कितने खनिज पाए गए हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा सौ। नेक्स्ट दिया हुआ है इनमें से कौन लौह युक्त खनिज का उदाहरण है, तो मैग्नीशियम जो है लौह युक्त खनिज का उदाहरण है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन अधात्विक खनिज का उदाहरण है, तो इसका उत्तर हो जाएगा अभ्रक। नेक्स्ट है किन खनिज को उद्योगों की जननी माना गया है, तो फ्रेंड्स लोहा को उद्योगों की जननी माना गया है। आगे है कौन लौह अयस्क का एक प्रकार है, तो फ्रेंड्स इसका उत्तर हो जाएगा हेमे हेमाटाइट। नेक्स्ट है कौन भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है, तो फ्रेंड्स कर्नाटक जो है भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ भारत का कितना प्रतिशत लौह अयस्क उत्पादन करता है, तो फ्रेंड्स बीस प्रतिशत जो है उत्पादन करता है। नेक्स्ट है मैंगनीज उत्पादन में भारत का विश्व में क्या स्थान है, तो तृतीय है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स एक टन इस्पात बनाने में कितने मैंगनीज का उपयोग होता है, तो फ्रेंड्स इसका उत्तर हो जाएगा दस किलोग्राम। नेक्स्ट है उड़ीसा किस खनिज का सर्वा का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो नेक्स्ट है मैंगनीज, इसका उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एल्युमिनियम बनाने के लिए किस खनिज की आवश्यकता पड़ती है, तो इसका उत्तर हो जाएगा बॉक्साइट का। नेक्स्ट है देश में तांबे का कुछ भंडार कितना है, तो फ्रेंड्स तांबा का जो भंडार है 125 करोड़ है। आगे है बिहार झारखंड में देश का कितना प्रतिशत अभ्रक का उत्पादन करता है, तो फ्रेंड्स अस्सी प्रतिशत जो है उत्पादन करता है। आगे है सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है, तो इसका उत्तर हो जाएगा चूना पत्थर। आगे दिया हुआ है लघु उत्तरीय लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसमें पहला प्रश्न है खनिज क्या है, तो इसका उत्तर हो जाएगा निश्चित अनुपात में रासायनिक एवं भौतिक एवं विशिष्ट विशिष्टताओं के साथ निर्मित एक प्राकृतिक है, जैसे कि सोना या चांदी। आगे दिया हुआ है, धात्विक खनिज के दो प्रमुख पहचान क्या हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, धात्विक खनिज के दो प्रकार होते हैं, जिसमें पहला है लौह युक्त खनिज, जिस लौह युक्त खनिज उसे कहेंगे जिसमें धात्विक खनिजों में लोहा का अंश अधिक पाया जाता है, उसे लौह युक्त खनिज कहते हैं, जैसे टंगस्टन और मैंगनीज। आगे है अलौह युक्त खनिज, तो इसमें जिस धात्विक खनिजों में लोहा कम पाया जाता है उसे अलौह युक्त खनिज कहते हैं, जैसे कि सोना और चांदी। आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स, जो कि वीवीआई है, खनिजों की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, खनिजों का विवरण आसान असमान होती है। दूसरा है, अत्यधिक गुणवत्ता वाले खनिज कम तथा कम गुणवत्ता वाले खनिज ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। नेक्स्ट दिया हुआ है, खनिज समाप्य संसाधन है, एक बार उपयोग करने के बाद इसे दोबारा उपयोग नहीं किया जाता है। आगे दिया हुआ है, इसके बिना उद्योग का विकास संभव नहीं है। खनिज किसी भी देश की रीढ़ की हड्डी होती है। सातवां है, खनिज सभ्यता और संस्कृति के आधार स्तंभ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार है, लौह अयस्क के प्रकारों के नाम लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, लौह अयस्क तीन प्रकार के होते हैं, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट और सीनेटाइट। नेक्स्ट दिया हुआ है, लोहे के प्रमुख उत्पादक उत्पादन राज्यों के नाम लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा कर्नाटक, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, गोवा, झारखंड, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। नेक्स्ट दिया हुआ है जो कि वीवीआई क्वेश्चन है, झारखंड के मुख्य लौह उत्पादक जिलों के नाम लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा पूर्व सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला और पलामू, लोहरदगा, हजारीबाग, धनबाद और रांची। नेक्स्ट वीवीआई है, मोस्ट वीवीआई है फ्रेंड्स, जो कि क्वेश्चन नंबर सात है। यहाँ देखिए वीवीआई प्रश्न है, मैंगनीज के उपयोग का उल्लेख कीजिए। तो इसका पहला उपयोग हो जा, जा, जाएगा जंग रोधी इस्पात बनाने में। नेक्स्ट है लोहा एवं मैंगनीज के मिश्र धातु बनाने में, शुष्क बैटरियों के निर्माण में।
और है फोटोग्राफी में, चमड़ा एवं माचिस उद्योग में, पेंट तथा कीटनाशक दवा बनाने में। नेक्स्ट दिया हुआ है एल्युमिनियम के उपयोग का उल्लेख कीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा फ्रेंड्स, वायुयान बनाने में, विद्युत उपकरण बनाने में, घरेलू सामानों के निर्माण में, बर्तन बनाने में, सफ़ेद सीमेंट में, रासायनिक वस्तुओं को बनाने में। आगे दिया हुआ है अभ्रक का उपयोग क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स उपयोग में, इलेक्ट्रॉनिक्स के उद्योग में, आयुर्वेदिक दवाओं में, विद्युत उपकरण में और अबीर की सुंदरता बनाने में। नेक्स्ट दिया हुआ है चूना पत्थर की क्या उपयोगिता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा भारत में चूना पत्थर का छिहत्तर प्रतिशत, सीमेंट सोलह प्रतिशत और लौह इस्पात चार प्रतिशत रसायन उद्योग में किया जाता है। शेष चार प्रतिशत का उपयोग अभ्रक, कागज एवं चीनी उद्योग में होता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, खनिजों की मुख्य विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा खनिजों के संरक्षण का प्रबंधन से क्या समझते हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, दिया हुआ है खनिज क्षयशील एवं अविकरणीय संसाधन है, इसकी मात्रा सीमित है, इसका पुनर्निर्माण असंभव है, खनिज उद्योगों का आधार है, आधा औद्योगिक विकास के लिए खनिज अति आवश्यक है। अमेरिका इसी के बदौलत आज पूरे विश्व में जो है फ्रेंड्स सबसे आगे और अधिक शक्तिशाली विकसित राज्य कहलाता है। अतः राष्ट्र के विकास और मानव भविष्य बनाने के लिए खनिजों का संरक्षण एवं प्रबंधन अति आवश्यक है। अगर खनिजों के संरक्षण के साथ साथ प्रबंधन पर ध्यान दिया जाए तो खनिज संकट से बचा जा सकता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। इसमें पहला प्रश्न दिया हुआ है, खनिज कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्येक का सुधारण परिचय दीजिए। तो इसमें दिया हुआ है खनिज जो है दो प्रकार का होता है, पहला है धात्विक खनिज और दूसरा है अधात्विक खनिज। धात्विक खनिज में हो जाएगा धात्विक खनिज, इन खनिजों में धातुओं धातु होता है उसे धात्विक खनिज कहते हैं, जैसे तांबा। यह दो प्रकार का होता है। लौह युक्त खनिज, इसमें धात्विक खनिज में लोहा का अंश अधिक पाया जाता है उसे लौह युक्त खनिज कहते हैं, जैसे मैंगनीज। और लौह युक्त खनिज, जिस धात्विक खनिजों में लोहे का अंश पाया नहीं पाया जाता है उसे अलौह युक्त खनिज कहते हैं। आगे दिया हुआ अधात्विक खनिज, इन खनिजों में धातु नहीं है नहीं है पाए जाते हैं, जैसे चूना पत्थर। यह भी दो प्रकार का होता है, इसमें पहला है कार्बनिक खनिज, इनमें जीवाश्म होते हैं, उससे कार्बनिक खनिज कहते हैं, जैसे कोयला और पेट्रोलियम। आगे दिया हुआ अकार्बनिक खनिज, इस जीवाश्म नहीं होते हैं, उसे अकार्बनिक खनिज कहते हैं, जैसे ग्रेफाइट। आगे दिया हुआ है धात्विक एवं अधात्विक खनिजों में क्या अंतर है, तुलना कीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा धात्विक खनिज और एक तरफ अधात्विक खनिज। देखिए फ्रेंड्स, धात्विक खनिज को गलाने पर धातु प्राप्त होता है, जबकि अधात्विक खनिज को गलाने पर धातु प्राप्त नहीं होता है। दूसरा है यह कठोर और चमकीले होते हैं। तीसरा दूसरा इधर है जबकि इनमें अपनी चमक होती है। यह प्रायः आग्नेय चट्टानों से मिलते हैं, जबकि अधात्विक जो खनिज है यह प्रायः पत्थर पत्थर परतदार चट्टानों से मिलते हैं। इसे पीटकर तार बनाया जा सकता है, जबकि अधातु को इसे पीटकर तार नहीं बनाया जा सकता। यह पीटने पर टूटता नहीं है, जबकि इसे पीटने पर चूर चूर हो जाता है। आगे दिया हुआ है फ्रेंड्स, भारत की खनिज पेटियों का नाम लिखकर किन्हीं दो का वर्णन करिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा भारत के तीन खनिज पेटी हैं। इसमें उत्तरी पूर्वी पठार है, यह देश की सबसे धनी खनिज पेटी है। पेटी में इस पेटी में लोहा, मैंगनीज, अभ्रक, यूरेनियम और यूरेनियम का भंडार है। दक्षिणी पश्चिमी पठार, यह पेटी कर्नाटक के पठार एवं निकटवर्ती तमिलनाडु पठार पर फैली हुई है। इस पेटी में लोहा, मैंगनीज, बॉक्साइट की भंडार है। नेक्स्ट है उत्तर पश्चिमी प्रदेश। इस पेटी का विस्तार हम खंभात की खाड़ी से लेकर उत्तरावली की श्रेणियों तक ही यह प्रदेश संगमरमर, सोना, चांदी का भंडार है। चौथा है लौह अयस्क का वर्गीकरण कर उनकी विशेषताओं को लिखें। तो इसका उत्तर हो जाएगा लौह लौह जो है तीन प्रकार के होते हैं। पहला हेमाटाइट, इनमें लोहा का अंश जो है सिक्सटी एट परसेंट होता है। इनका भंडार भारत में एक सौ बारह सौ इकतीस दशमलव सात टन भंडार है। इसकी विशेषता यह है कि इससे लडीक खींचने पर लाल उगता है, इसीलिए इसे लाल अयस्क कहा जाता है। दूसरा है मैग्नेटाइट, इसमें लोहा का अंश साठ प्रतिशत होता है। इसका भंडार हमारे देश में चौवन दशमलव जीरो टन है। इसका विशेषता यह है कि इसे घिसने पर काला रंग देता है, इसीलिए इसे काला अयस्क कहा जाता है। तीसरा है लिमेनाइट, इसमें लोहा की मात्रा चालीस प्रतिशत होता है। इसका भंडार अभी तक निश्चित नहीं किया गया है। इसे पीसने पर पीला रंग देता है, इसीलिए इसे पीला अयस्क कहते हैं। आगे दिया हुआ भारत में लौह अयस्क के वितरण पर प्रकाश डालिए। तो इसमें हो जाएगा, भारत में लोहा कई राज्यों में पाया जाता है। पहला कर्नाटक। भारत में सबसे ज़्यादा लोहा कर्नाटक में मिलता है। यहाँ देश के लिए 25 प्रतिशत लोहा उत्पादन करता है। बाबा बुदन की पहाड़ियों इसके लिए प्रसिद्ध है। दूसरा है छत्तीसगढ़। यह देश का दूसरा लौह उत्पादक राज्य है। यह देश के लिए 20 प्रतिशत लोहा का उत्पादन करता है। रायगढ़ और बिलासपुर जिला इसके लिए प्रसिद्ध है। तीसरा उड़ीसा। यह देश के लिए उन्नीस प्रतिशत लोहा का उत्पादन करता है। बादामा पहाड़ इसके लिए फेमस है। चौथा गोवा। यह देश का चौथा बड़ा लोहा उत्पादक राज्य है। यह देश के लिए सोलह प्रतिशत लोहा का उत्पादन करता है। पांचवा है झारखंड। यह देश का पांचवा बड़ा लोहा उत्पादक राज्य है। यह देश के लिए पंद्रह प्रतिशत से अधिक लोहा का उत्पादन करता है। धनबाद, हजारीबाग और रांची इसके फेमस हैं, इसके लिए फेमस हैं। छठा है महाराष्ट्र। यहाँ रत्नागिरी जिला इसके लिए फेमस है। सतवां है आंध्र प्रदेश। कुर्नूल जिला इसके लिए फेमस है। तमिलनाडु सेलम और नीलगिरी जिला इसके लिए फेमस है। आगे है सोल सिक्स मैंगनीज अथवा बॉक्साइट की उपयोगिता तथा देश में इसके वितरण का वर्णन करिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा मैंगनीज का उपयोग दिया हुआ है जंग रोधी इस्पात बनाने में, लोहा एवं मैंगनीज के मिश्र धातु बनाने में, शुष्क बैटरियों को बनाने में, फोटोग्राफी में, चमड़ा एवं माचिस के उपयोग में, पेटी तथा कीटनाशक दवाओं बनाने में मैंगनीज का वितरण। पहला उड़ीसा। भारत में सबसे अधिक मैंगनीज उड़ीसा में होता है। यह देश के लिए सैंतीस प्रतिशत मैंगनीज उत्पादन करता है। रायगढ़ और सुंदरगढ़ इसके लिए फेमस हैं। दूसरा महाराष्ट्र मैंगनीज उत्पादन में इसका दूसरा स्थान है। यह देश के लिए 25 प्रतिशत मैंगनीज उत्पादन करता है। रत्नागिरी जिला इसके लिए फेमस है। तीसरा आंध्र प्रदेश। यह तीसरा बड़ा राज्य उत्पादक है। यह देश के लिए इक्कीस प्रतिशत मैंगनीज उत्पादन करता है। बालघाट इसके लिए फेमस है। कर्नाटक। यह मैंगनीज का चौड़ा चौथा बड़ा उत्पादक राज्य है। चित्रदुर्ग इसके लिए फेमस है। नेक्स्ट है पांचवा आंध्र प्रदेश। यह देश के लिए मात्र छः प्रतिशत मैंगनीज का उत्पादन करता है। विशाखापट्टनम और विजयनगर इसके लिए फेमस है। अथवा बॉक्साइट का उपयोग। तो बॉक्साइट का उपयोग पहला वायुयान बनाने में, विद्युत उपकरण में, घरेलू सामानों के निर्माण में, बर्तन बनाने में, रासायनिक वस्तु बनाने में, सफ़ेद सीमेंट बनाने में बॉक्साइट का वितरण। पहला उड़ीसा। भारत में सबसे ज़्यादा बॉक्साइट उड़ीसा में है। यह देश के लिए बयालीस प्रतिशत बॉक्साइट का उत्पादन करता है। सुंदरगढ़ जिला इसके लिए प्रसिद्ध है। दूसरा गुजरात, यह दूसरे स्थान पर है। यह देश के लिए सत्रह दशमलव पैंतीस प्रतिशत बॉक्साइट का उत्पादन करता है। कच्छ और सूरत जिला इसके लिए फेमस है। तीसरा है झारखंड। बॉक्साइट के उत्पादन में यह तीसरा स्थान रखता है। यह देश के लिए चौदह प्रतिशत बॉक्साइट का उत्पादन करता है। रांची और पलामू जिला इसके लिए फेमस है। चौथा छत्तीसगढ़, यह देश के लिए मात्र छः प्रतिशत से अधिक बॉक्साइट का उत्पादन करता है। बिलासपुर जिले से इसके लिए फेमस है। तमिलनाडु, नीलगिरी, सलेम, मदुरई और कोयम्बटूर जिले इसके लिए फेमस हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन, अभ्रक की उपयोगिता एवं वितरण पर प्रकाश डालिए। तो इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग में, आयुर्वेदिक दवाओं में, विद्युत उपकरण में और अबीर में। आगे दिया हुआ है अभ्रक का वितरण, जिसमें झारखंड में सबसे अधिक अभ्रक का उत्पादन झारखंड में होता है। यहाँ उत्तम कोटि के रूबी नामक अभ्रक का उत्पादन किया जाता है। धनबाद, पलामू, रांची, सिंहभूम जिला इसके लिए फेमस है। बिहार, झारखंड के बाद अभ्रक का उत्पादन बिहार का स्थान है आता है। बिहार और झारखंड अस्सी अस्सी प्रतिशत अभ्रक का उत्पादन करता है। यहाँ भी रूबी नामक अभ्रक का उत्पादन किया जाता है। गया, मुंगेर, भागलपुर जिला इसके लिए फेमस है। राजस्थान, यह देश का तीसरा अभ्रक उत्पादक राज्य है। जयपुर, उदयपुर, अजमेर जिला इसके लिए फेमस है। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में वेल्लोर जिले में अभ्रक का उत्पादन होता है। खनिजों के संरक्षण के उपाय सुझाएं। तो इसका उत्तर हो जाएगा, खनिज हमारे लिए महत्वपूर्ण संसाधन है। इनकी मात्रा सीमित है। यह उद्योगों का आधार है, इसीलिए इसका संरक्षण और प्रबंधन बहुत जरूरी है। खनिजों के दोहन पर रोक लगाए जाए। इस मामले में मानव के साथ सरकार को भी जरूर रहना होगा। इसका उपयोग सावधानी पूर्वक एवं बुद्धिमानी पूर्वक किया जाए। कच्चे माल के रूप में सस्ते विकल्प की खोज, परिस्थिति पर पड़ने वाले कुप्रभाव पर नियंत्रण, खनिज निर्माण के लिए चक्रीय पद्धति को अपनाना, खनिजों के अपशिष्ट पदार्थों का बुद्धिपूर्वक उपयोग, ये सब नियम और विधि को अपनाकर खनिजों का संरक्षण आसानी से किया जा सकता है। नेक्स्ट है, पाठ के अंदर से जो वी वी आई पॉइंट्स है उन्हें दिया गया है।
जिसमें है भारत में लगभग सौ से अधिक खनिज मिलते हैं। दूसरा G S I geologic survey of India, अभी तक लगभग दो हज़ार से अधिक खनिजों की पहचान की जा चुकी है। हिमालय एक खनिज पेटी है जहां तांबा, सीसा, जस्ता का भंडार है। लोहा आधुनिक सभ्यता की रीढ़ है। लोहा की उपयोगों की जननी, उद्योगों की जननी कहते हैं। पिटवा लोहा शुद्ध लोहा कहते हैं। कच्चा लोहा को अशुद्ध लोहा कहते हैं। लोहा तीन प्रकार का होता है, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट और लिनोनाइट। नेक्स्ट है, भारत में सबसे अधिक लोहा कर्नाटक में है। विश्व में सबसे अधिक मैंगनीज रूस में, उसके बाद दक्षिण अफ्रीका में, फिर भारत में। एक टन इस्पात बनाने में लगभग दस किलोग्राम मैंगनीज का उपयोग किया जाता है। तेरह, भारत में मैंगनीज का संचित भंडार सोलह सौ सत्तर लाख टन है। चौदह है, विश्व में जिम्बाब्वे के बाद भारत में ही मैंगनीज का सबसे बड़ा भंडार है। भारत में सबसे ज़्यादा मैंगनीज उड़ीसा में मिलता है। भारत में सबसे अधिक बॉक्साइट उड़ीसा में मिलता है। नीलगिरी, सेलम, मदुरई तथा कोयम्बटूर जिला तमिलनाडु में पड़ता है, जो बॉक्साइट के लिए फेमस है। कुछ और उधमपुर, कच्छ और उधमपुर जिला नामक जम्मू कश्मीर में है, जो बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध है। भारत बॉक्साइट का निर्यात जर्मनी, जापान, इटली और यूके को करता है। भारत में सबसे अधिक तांबा झारखंड में होता है। खेतड़ी राजस्थान में है, जो तांबा के लिए प्रसिद्ध है। विश्व में सबसे ज़्यादा अभ्रक भारत में होता है। भारत में सबसे ज़्यादा अभ्रक झारखंड और बिहार में होता है। झारखंड और बिहार देश के लिए अस्सी प्रतिशत अभ्रक का उत्पादन करता है। बिहार के गया, मुंगेर, भागलपुर जिला अभ्रक का उत्पादन होता है। सबसे अच्छा अभ्रक का नाम रूबी है। भारत में चूना पत्थर छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश में है। खनिज क्षयशील एवं अनवीकरणीय संसाधन है। जयपुर, उदयपुर और अजमेर अभ्रक के लिए प्रसिद्ध हैं, जो राजस्थान में पड़ता है। भारतीय अभ्रक का आशिक अमेरिका है। जयपुर को गुलाबी शहर के नाम से जाना जाता है। तो फ्रेंड्स, ये था पाठ के इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। और फ्रेंड्स, ये हमारा चैप्टर खनिज संसाधन है जो समाप्त हो गया। इसका हम लोग दीर्घ उत्तरीय, लघु उत्तरीय और वस्तुनिष्ठ प्रश्न देख लिए हैं फ्रेंड्स। और इसका जो बुक है उसको हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं, जो कि चैनल के playlist में है। तो फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।